नमस्कार दोस्तों मैं तानिया स्वाकत है आप सबका आपके अपने चैनल टेक्निकल गौर्मेट जोब आल अवर इंडिया पर फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में कोश्चिन है पटरी के किनारे लगे हुई इस बोर्ड का क्या मतलब होता है जो बोर्ड मैंने पिक्चर में आपको दिखा रखा है तो इसके बारे में हम बात करेंगे देखे चाहे आप रेल्वे की प्रिक्षा की तयारी कर रहे हैं चाहे नहीं भी कर रहे हैं तब आपके लिए जाना जरूरी है इससे नौलज बढ़ती है तो चलिए हम बात करेंगे सबसे पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है अगर आपने मेरे चैनल पर आज फर्स टाइम विजिट किया है तो रैड बटन दबा कर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में बेल बटन जरूर दबाईएगा यह होता है नोटिफकेशन के लिए मैं कोई भी नई जॉब डालूँगी उस जॉब का नोटिफकेशन उसी वक्त आपके पास आ जाएगा और आप हर जॉब को सबसे पहले अपलाई कर पाएंगे तो चलिए फ्रेंट्स जैसा कि मैंने आपको बाहर पिच्चर में दिखाया था कि दो बोर्ड है यह क्यों लगे होते हैं क्या मतलब होता है इनका देखी दोस्तो हम अकसर कभी भी सफर करते हैं ट्रेंड में या फिर हम अगर उस साइट से निकल रहे होते हैं तो हम अलग अलग तरह के लगे हुए बोर्ड की तरफ देखते हैं लेकिन हमें उस वक्त यह तो पता ही नहीं होता कि यह बोर्ड क्यूं होता है किसलिए लगा होता है तो हम उसके बारे में बात करने वाले हैं देखिए यह जो है सिफा बोर्ड होता है WL बोर्ड है जो देखिऑ आप देख रहे हैं पीले रंग का होता है यह और इसमें ब्लैक कलर में लिखा होता है इसको कहते हैं city संकेतक बोर्ड यह फिर आप इसको इंग्लिश में बॉल सकते हैं whistle indicator बोर्ड ये यलो कलर की बोर्ट पर होता है ब्लैक कलर से लिखा होता है अब सबसे पहले देखे डबल्यू लिखा हुआ बोर्ट ये क्यों होता है ये ट्रेन के ड्राइवर को समाने रूप से सीटी भजाने के लिए निर्देशित करता है और जबकि WL जो board है या फिर सीफा लिखा हुआ जो board है ये train के driver को इस बात से अवगत कराता है उन्हें बताता है कि आगे की तरफ जो रस्ता है जो फाटक आने वाला है ये मानव रहित फाटक है और वे train के city बजाते हुए फाटक को पार करें और WL या फिर सीफा लिखा हुआ board मानव रहित फाटक से कितने मीटर पहली लगाया जाता है फ्रेंग्स मुझे पता है आपको समझ में आ गया होगा यह बहुत ही जरूरी बात है आपको पता होने चाहिए ठीक है तो आपकी नौलेज भी बढ़ती है आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक शियर जरूर कीजिए थैंक यू फोर वाचिंग माई वीडियो फ्रेंग्स थैंक यू